प्रिय विद्यार्थियों, आज अपन वेगनर का महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत का अध्ययन करेंगे। सबसे पहले सिद्धांत का उद्देश्य। प्रोफेसर अल्फ्रेड वेगनर जर्मनी के एक सुप्रसिद्ध जलवायुवेत्ता, भूगर्भ शास्त्रवेत्ता, भूशास्त्रवेत्ता एवं वनस्पतिवेत्ता थे। वेगनर ने अपने सिद्धांत का प्रतिपादन सर्वप्रथम 1912 में किया, परंतु इसका विवेचन 1915 में पुनः किया। पर चूंकि उस समय प्रथम विश्व युद्ध चल रहा था, जिसके कारण इसका अध्ययन अधिक नहीं हो पाया, तो उन्होंने पुनः 1920 में इसका विवेचन किया और लोगों का उसके बाद ध्यान इसकी तरफ गया। महासागरों की तली तथा महाद्वीपों की स्थिरता की संकल्पना को इन्होंने गलत प्रमाणित करने के लिए अपना प्रतिस्थापना परिकल्पना का प्रतिपादन किया। वेगनर के सामने मूलभूत समस्या थी जलवायु संबंधी परिवर्तन। भूमंडल पर अनेक क्षेत्रों में ऐसे परिणाम मिले हैं जिनके आधार पर यह ज्ञात होता है कि एक ही स्थान पर जलवायु में समय-समय पर अनेक परिवर्तन हुए हैं। तो इन परिवर्तनों को दो रूपों में स्पष्ट किया जा सकता है। पहला, यदि स्थल भाग स्थिर रहे हों तो जलवायु कटिबंधों का क्रमशः स्थानांतरण हुआ होगा, जिसके कारण कभी शीत, कभी उष्ण तथा कभी शुष्क एवं उष्णार्द्र जलवायु का आगमन हुआ होगा। परंतु ऐसे प्रमाण प्रत्यक्ष रूप से कहीं मिलते नहीं हैं। तो दूसरा, यदि जलवायु कटिबंध स्थिर रहे हों तो स्थल भागों का स्थानांतरण हुआ होगा तथा उनके स्थानांतरण प्रभाव में विश्वास किया। इनके अनुसार स्थल भागों का स्थानांतरण हुआ जिससे अलग-अलग प्रकार की जलवायु आई। अब सिद्धांत का प्रधान रूप। वेगनर ने पूर्व जलवायु शास्त्र, पूर्व वनस्पति शास्त्र, भूशास्त्र तथा भूगर्भ शास्त्र के प्रमाणों के आधार पर यह मान लिया कि कार्बोनिफेरस युग में समस्त स्थल भाग एक स्थल भाग के रूप में संलग्न था और इस स्थल पिंड का नाम इन्होंने पेंजिया रखा। इस पर छोटे-छोटे आंतरिक सागरों का विस्तार था और पेंजिया के चारों ओर एक विशाल जलभाग था जिसका नामकरण वेगनर महोदय ने पैंथालासा दिया। पेंजिया को इसने दो भागों में बांटा। पेंजिया का उत्तरी भाग लारेशिया कहलाया, जिसमें उत्तरी अमेरिका, यूरोप तथा एशिया, व पेंजिया का दक्षिणी भाग गोंडवाना लैंड, जिसमें दक्षिणी अमेरिका, अफ्रीका, मेडागास्कर, प्रायद्वीपीय भारत, ऑस्ट्रेलिया तथा एंटार्क्टिका को सम्मिलित किया था। पेंजिया में इन्होंने तीन परतें बताई, ऊपरी परत सियाल, मध्यवर्ती सीमा और आंतरिक परत निफे। इन्होंने बताया सियाल महाद्वीपीय भाग से बना है जो बिना किसी रुकावट के सीमा पर तैर रहा है। कार्बोनिफेरस युग में दक्षिणी ध्रुव अफ्रीका में, जो वर्तमान में डरबन नेटाल के पास है, पेंजिया के मध्य में था। वेगनर के सिद्धांत के अनुसार कार्बोनिफेरस युग से प्रारंभ हुआ माना जाता है। आगे चलकर इन्होंने पेंजिया का विभाजन माना और इसके पक्ष में इन्होंने प्रमाण दिए। सिद्धांत के पक्ष में सबसे पहले इन्होंने अपने प्रमाण दिए। भूगर्भिक बनावट, जलवायु तथा वनस्पति के वितरण के आधार पर वेगनर महोदय ने यह प्रमाणित करने का प्रयास किया कि प्रारंभ में सभी स्थल भाग पेंजिया के रूप में ही था। वेगनर का कहना था कि वर्तमान महाद्वीपों को जोड़कर पेंजिया का रूप दिया भी जा सकता है। सिद्धांत के पक्ष का पहला प्रमाण वेगनर के अनुसार अटलांटिक महासागर के दोनों तटों पर भौगोलिक एकरूपता पाई जाती है। दोनों तट एक दूसरे से मिलाए जा सकते हैं, जैसे कि उत्तरी अमेरिका एवं दक्षिणी अमेरिका का पूर्वी तट व यूरोप व और अफ्रीका का पश्चिमी तट मिलाएं तो ये जिगसा फिट, जैसे कोई वस्तु टूटी हुई हो और पुनः उससे मिला दिया जाए तो वैसे का वैसा लगे, तो ये बहुत बड़ा प्रमाण है इनके आधार पर। और अपने को भी ऐसा प्रतीत हो रहा है कि वास्तव में उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका के पूर्वी तट को अफ्रीका और यूरोप के पश्चिमी तट से मिलाएं तो ये फिट सा बैठता है। दूसरा परिणाम, भूगर्भिक परमाणु के आधार पर अटलांटिक महासागर के दोनों तटों पर कैलेडोनियन तथा हर्सिनियन पर्वत क्रमों में समानता पाई जाती है। तो भाई दोनों ही तटों पर एक जैसी चट्टानें भी हैं, तो यह भी बहुत बड़ा प्रमाण है। तीसरा, यदि दोनों तटों की भूवैज्ञानिक संरचना का विचार किया जाए तो भी इनमें साम्यता दिखती है। डुटुवाइट ने दक्षिणी अमेरिका के पूर्वी तथा अफ्रीका के पश्चिमी तटों का गहन अध्ययन करके बताया कि दोनों तटों की संरचना में पर्याप्त साम्यता है। चतुर्थ प्रमाण, आंध्र महासागर के दोनों तटों पर पाए जाने वाले जीवावशेष तथा वनस्पति अवशेष में पर्याप्त समानता पाई जाती है। तो दोनों ही तटों के वनस्पति अवशेष और जीवावशेष एक जैसे ही पाए जाते हैं, तो यह भी बहुत अच्छा प्रमाण है। पांचवा, भूगणितीय परमाणु के आधार पर यह बताया जाता है कि ग्रीनलैंड निरंतर 20 मीटर प्रति वर्ष पश्चिम की ओर सरक रहा है। वेगनर जब पेंजिया का विभाजन बताता है तो ये कह रहा है कि कुछ भाग पूर्व से पश्चिम की तरफ खिसके थे, लेकिन इसके बारे में अब भ्रांति है कि 1930 के बाद पश्चिम की ओर खिसकने का कोई प्रमाण अब नहीं मिल रहा है। छठा, स्कैंडिनेविया के।